नमस्कार, JCERT के DG स्कूल में आपका स्वागत है आज के इस कच्छा में हम लोग पढ़ेंगे वर्क पांच के गनित के पार्ट आयतन यानि वॉल्यूम के बारे में जितनी भी ठोस वस्तुएं हैं वो कुछ जगा छेकती हैं जैसे यह हमारा डस्टर है तो यह इतना जगा छेक रहा है और भी अगर हम कुछ लेते हैं, कोई भी ठोस वस्तू, तो वो भी कुछ जगा छेकता है, जैसे ये एक blocks का समू है, तो ये भी कुछ जगा छेक रहा है, तो जितना जगा ये छेक रहा है, उसे हम उस वस्तू का आयतन बोलते हैं, हर ठोस वस्तू का अपना कुछ आयतन होता है इसे हम एक और कतिविदी से देखते हैं, ये आप देखें, इसमें हमने पानी भरा है, इस फ्लास्क में यहां तक है, ये मैं चिने लगा दे रहा हूँ, ये यहां तक है. यह साथ आपको दिख रहा होगा, यहां तक हमने यह चेनल लगा दिया, यह यहां तक है, चलिए, अब मेरे पास एक पत्थर है, पत्थर या गेट्टी कहेंगे, इसका आयतन कितना है, यह देखते हैं, आप गौर करें, यह पानी कहां आ गया, इसका इस्तर, इस पानी का लेवल यहां आ गया, पहले यहां था, आप देखिए यह पत्थर डालने के बाद यहां आ गया, अर्थात यह जितना पानी उपर आया है, वही उस पत्थर का आयतन है, आयतन की मानक इकाई है घन इकाई ये ब्लॉक हम देख रहे हैं तो इसका आयतन होगा एक घन इकाई अगर इसकी भुजा सेंटीमीटर में होगी तो ये इसका आयतन होगा एक घन सेंटीमीटर अब हम एक गन ले रहे हैं जिसकी भुजा है तीन इकाई है अर्थात इसकी लंबाई भी तीन है उचाई भी तीन है और चोडाई भी तीन है तो हम देख रहे हैं कि इसमें कितने गन है कितने ब्लॉक है या कितने गन इकाई है तो आप गिनेंगे इसे एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ हरा वाला भी नौ है, पीला वाला भी नौ है और ये ब्लू वाला भी नौ है तो इस तरह से इसका आयतन हो गया 27 घन इकाई तो घन का आयतन होता है भूजा गुना भूजा गुना भूजा और घनाब का आयतन ये होता है लंबाई, गुना चोडाई, गुना उचाई अब घन के आयतन से संबंदित एक प्रस्ण हम देखते है उस घन का आयतन ग्याद कीजिए जिसकी एक भूजा की लंबाई दो सेंटिमीटर है तो घन का आयतन अब हमने क्या फार्मूला देखा था भूजा, गुने, भूजा, गुने, भूजा तो इस प्रस्ण में इसकी भूजा, इस घन की भूजा क्या है दो सेंटिमीटर तो ये हो गया दो गुना दो गुना दो अर्थात दो गुना दो चार दुना आठ आठ घन क्या सेंटिमीटर आठ घन सेंटिमीटर अगर यहां सेंटिमीटर की जगे मीटर होता तो मीटर हो जाता और इंच होता तो इंच होता या मिली मीटर होता तो मिली मीटर होता अब हम लोग घनाब का आयतन कैसे निकालें ये देखते हैं इसकी लंबाई चोड़ाई और उंचाई दिवी है लंबाई है इस घनाब की 5 cm, चोड़ाई 3 cm और उंचाई 2 cm तो घनाब का आयतन हमने अभी फार्मूला देखा था लंबाई गुना चोड़ाई गुना उंचाई तो लंबाई कितनी है? 5 और चोड़ाई 3 और उंचाई 2 लंबाई है 5 cm, चोड़ाई है 3 cm और उंचाई है 2 cm तो यह हो गए 5 त्या 15, 15 दुना 30 30 घन सेंटी मीटर तो आज की कच्छा में हमने ठोस वस्तूओं के आयतन के बारे में सीखा और यह भी सीखा कि घन का आयतन किस तरह से हम लोग निकालेंगे? घनाप का आयतन हम लोग किस तरह से निकालेंगे? आसा है कि आज का यह पार्ट आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा अपने पुस्तक के अभ्यास के प्रस्णों को आप अधिक से अधिक बनाएं धन्यवाद